Hello friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं Jkbose के जो भी फाइव इंपॉर्टेंट ऑफिशियल अपडेट हैं एग्ज़ाम को लेके class 10th, 11th, 12th, Kashmir division, Jammu division और लेह लद्दाख के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। जितने भी अपकमिंग एस्पिरेंट है, रेगुलर, प्राइवेट, तो सबके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। एग्ज़ाम के लिए पेपर पैटर्न क्या रहने वाला है, पासिंग मार्क्स क्या रहने वाले हैं, एग्जामिनेशन फॉर्म कब फिल होंगे, पूरा डिटेल में बताने वाले हैं। तो वीडियो में अंतिम तक ज़रूर बने रहें, तभी आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल पाएगा। तो let's start this important video. तो जी आ जाएगा फ्रेंड्स आपका पहला ऑफिशियल नोटिफिकेशन। तो जहाँ पे क्या बात करी जा रही है, schedule for the online examination form for the secondary class 10th के लिए जो आपके एग्जामिनेशन फॉर्म है वो जहाँ पे जो बात है वो जहाँ पे करी जा रही है, ठीक है। तो जे एन के पूरे यूटी की, लद्दाख की और जो भी करंटली ऑन रोल हैं जो soft as well as hard zones में हैं, तो उनके एग्जामिनेशन फॉर्म क्लास 10th के जो 23 नवंबर से स्टार्ट होंगे और 7 दिसंबर तक जो फिल हैं वो किए जाएंगे। और टोटल फीस इसकी रहेगी एक हज़ार बीस रुपये, टोटल फीस इसकी रहेगी 10th की। और लेट फीस आप 17 दिसंबर तक फिल कर सकते हो 1720 के साथ। तो 10th के आप एग्जामिनेशन फॉर्म जो फिल कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद बात करें, अगर आपने 17 तक भी नहीं भरा तो 27 दिसंबर तक भी बढ़ सकते हो, लेकिन आपकी फ़ीस लगेगी फिर अट्ठाईस सौ बीस रुपया। ये आपने ऑनलाइन जो आपके फॉर्म है एग्जामिनेशन के लिए जो फिल है वो आपके करे जाएंगे, ठीक है। ये थे आपके क्लास 10th के एग्जामिनेशन फॉर्म आपके जो स्टार्ट है वो कब से स्टार्ट हो रहे हैं, तो वो आपके स्टार्ट हो रहे हैं ट्वेंटी थर्ड से, यानी कि कल से स्टार्ट हो रहे हैं और सेवन दिसंबर तक आपके एग्ज़ाम की लास्ट फीस है, लास्ट डेट है एक हज़ार बीस रुपये से। नहीं तो आप फिर 27 दिसंबर तक भर सकते हो, लेकिन लेट फीस के साथ अट्ठाईस सौ बीस रुपया। ये आपका 10th का था। अब 11th और 12th की बात करते हैं, तो जी आ जाएगा आपका 11th और 12th का। तो जहाँ पे भी जो सबमिशन है आपके एग्जामिनेशन फॉर्म क्लास 11th और 12th पूरी यूटी जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख दोनों के लिए, जहाँ पे रिन्यूएबल रजिस्ट्रेशन क्लास 11th और 12th का आपका जो स्टार्ट होगा 23 नवंबर से 7 दिसंबर तक चलेगा और दोनों की फ़ीस लगेगी ग्यारह सौ नब्बे रुपीस अगर फ़ीस इनकी लगेगी। अगर लेट हो जाते हैं तो 27 दिसंबर तक फिल कर सकते हैं उनतीस सौ नब्बे फ़ीस के साथ। तो पहले इनकी लगेगी 1190 फ़ीस के साथ क्लास 11th और 12th के लिए जो रेगुलर हैं, ठीक है, जो कैंडिडेट रेगुलर फिल कर रहे हैं। और जिन्होंने रीन्यूएबल रजिस्ट्रेशन करानी है तो वो दो सौ रुपया पर कैंडिडेट इसका रहेगा 11th और 12th का, 27 दिसंबर तक करा सकते हैं वो भी अपनी रीन्यूएबल डेट, ठीक है। तो ये आपका Jkbose का ऑफिशियल रहने वाला है। उसके बाद अभी एग्ज़ाम पैटर्न आपका प्रीवियस ईयर की तरह सेम ही रहने वाला है। क्लास 10th का 80 मार्क्स का और क्लास 11 12th का प्रैक्टिकल वाले सब्जेक्ट का 70 का और नॉन प्रैक्टिकल का आपका किसका रहेगा, नॉन प्रैक्टिकल का आपका 100 का रहेगा। इंग्लिश का 80 मार्क्स का रहेगा क्लास 11th और 12th का, ठीक है। 80 में से 29 पास होने के लिए चाहिए। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, कंप्यूटर इनमें से 25 पास होने के लिए आपको चाहिए होंगे, ठीक है। पासिंग क्राइटेरिया अभी आपका जो 70 परसेंट वाला नहीं है, अभी आपका चेंज हो चुका है सब कुछ, ठीक है। तो ये था कुछ आपका इंपॉर्टेंट ऑफिशियल नोटिफिकेशन। अगर और भी कोई डाउट होगा Jkbose रिगार्डिंग तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। तो आज के इस वीडियो पार्ट में बस इतना ही।